नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रदेश समाचार। मैं गोपाल कश्यप अपनी पूरी टीम रितेश झा, बमबम झा, रोशन झा के साथ अभी बांका जिला के अंतर्गत दसवें चरण की जो चुनाव होनी है, इसी क्रम में मैं बेलहर प्रखंड के अंतर्गत ग्राम पंचायत सूर्यकाना बेल्डीहा में मौजूद हूं और यहां से लगातार दो हज़ार एक से जिन्होंने मुखिया पद की कमान और बागडोर विकास की संभाल रखी है, अभी हमारे सामने मौजूद हैं संतोष कुमार सिंह और वर्तमान निवर्तमान मुखिया इनकी मिसेस मीनू सिंह। और विकास की अगर गंगा को देखा जाए तो इनके रेजिन में जहां तक प्रदेश समाचार की टीम ने इनसे चर्चा परिचर्चा के कार्यक्रम के दौरान बातचीत की, बहुत सी झलक देखने को मिली। अभी हमारे सामने प्रत्यक्ष रूप में ये बैठे हुए हैं और मेरी इनसे साक्षात्कार होगी। आने वाले इस पाँच साल के लिए जो समय आने वाला है और जहां की तैयारी मीनू सिंह जी कर रही हैं ढोल छाप के साथ, ढोलक छाप के साथ, जो क्रमांक संख्या दो पर है, विशेष रूप से आगे का एजेंडा ये क्या लेकर चल रहे हैं, क्योंकि यहाँ टोटल वोटर की संख्या जो है वो तकरीबन छह हज़ार है और टोटल वार्ड की संख्या दस है। हर वार्ड में इन्होंने एक समान रूप से अपना कार्यभार संभाला है और पूरे कार्य को इन्होंने अपने अनुरूप सजाकर पूरे वार्ड को इन्होंने विकास के एक नए पैमाने पर लाकर रखा है और जिसका परिणाम है कि विगत दो हज़ार एक से इन्होंने ये कमांड अभी तक संभाल रखी है। आइए सर्वप्रथम मैं इनसे परिचय लेता हूं और उसके उपरांत मैं पिछले जितने भी विकास के कार्यक्रम को इन्होंने किया है इनसे एक संक्षेप में डिस्कस करूंगा। आ, सर, आप अपना नाम बताएंगे,
मेरा नाम संतोष कुमार सिंह,
गांव,
ग्राम बेल्डिया पड़ता है,
पंचायत
सूर्यकाना बेल्डिया,
और आपका प्रखंड, जिला।
बेलहर, बांका।
बड़ी खुशी हुई आपसे मिलकर संतोष जी। शुरुआत तो आपने ही इस पूरे पंचायत को देखा है, सूर्यकाना बेल्डीहा को काफ़ी अच्छी तरीके से आप यहाँ के जनता के बीच में घुले मिले हुए हैं और अभी आपकी मिसेज इस पद को संभाल रही हैं। तो आप ये बताइए कि आने वाले इस पाँच साल के लिए अगर फिर से ये वागडोर आपको मिलती है तो आप जनता के लिए दो शब्द क्या कहना पसंद करेंगे?
देखिए, काम तो हम दो हज़ार एक से कर रहे हैं। पंचायत के हर कमी को पूरा करने का प्रयास किया जा रहा है और हमको लगता है कि दो हज़ार एक से जो कार्य यहाँ पर किया गया है बहुत ही बुनियादी काम हुआ है, जहाँ पर कहीं पर गली नली या जो भी आ, विकास से लोग वंचित थे उस कार्य को पूरा किया गया। और ख़ास करके जो पंचायत में जो विकास का मेन जो रीढ़ होता है, सिंचाई संबंधित, आवागमन संबंधित, वो लगभग काम को पूरा कर चुका कर लिया गया है। कुछ ही ऐसे जरूरत ज़रूरतमंद काम बचा हुआ है जिसको पूरा करने के लिए आगे का चाहिए।
कुछ वक्त और चाहिए। बहुत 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 धन्यवाद। आपने अपने स्लोगन में भी लिखा है, स्वभाव मेरा विकासशील है, समय के साथ सोच गतिशील है, हर व्यक्ति के अधिकार के लिए आप सभी से अपील है कि ढोलक छाप पर बटन दबाकर विजयी बनावें। और अभी वर्तमान समय में देखा जा रहा है कि जिसने विकास किया और जो अपने व्यवहार को अपने इस पंचायत की जनता तक संजोया है, उन्हें ही जीत मिल रही है। तो आप ये बताइए कि आजकल जो लचर व्यवस्था देखी गई पंचायत के अंदर, हमारी जो प्रदेश समाचार की टीम हर प्रखंड के अंतर्गत विभिन्न पंचायतों का दौरा करती है, तो डायरेक्ट लांछना जो है वो मुखिया के ऊपर आ जाता है ये जल नल योजना को लेकर। मुख्यमंत्री के सात निश्चय योजना के तहत ये एक ड्रीम योजना थी, ड्रीम प्रोजेक्ट थी मुख्यमंत्री जी की आ, कि हर घर तक स्वच्छ पानी पहुंचाना। लेकिन जहां तक हमारी टीम ने सर्वेक्षण किया, यह कार्य पी एच डी के तहत पचानवे परसेंट तक डील की गई है और हर जगह इसमें त्रुटि देखने को मिली है और बदनामी मुखिया के सर आ रहा है। तो इसके सापेक्ष आप क्या कहना पसंद करेंगे?
बिल्कुल आपका कहना सौ में सौ प्रतिशत सही है। खास करके सूर्यकाना बेल्डिया में दस वार्ड पड़ता है और दसों वार्ड का काम पी एच डी बांका के द्वारा किया गया है और काम <clears throat> काम करने में गुणवत्ता का कमी जरूर रहा है, जो भी कंपनी के लोगों ने काम करना किया। और दूसरा बात है, जो भी लोग काम किए उसमें जो रख रखाव के प्रति जो उनका जो होना चाहिए कर्तव्य, वो उन लोग पूरा नहीं कर रहे हैं, जिसके चलते कि पब्लिक को सही जो फ़ायदा नल जल का जो सरकार का या मुख्यमंत्री जी का जो सोच है उसमें कमी तो यहाँ के लोगों ने, मतलब खास करके विभागीय लोगों ने तो कमी को रखा रखा है।
स्केल कर्तव्य रखा है। तो ये वक्त तो आपका अभी आ, मुखिया पद के लिए फाइटिंग होनी होती है, आपके बहुत से प्रतिद्वंदी आपके पीछे होंगे, तो जब आप जाते हैं तो ऐसी शिकायतें जनता से आपको भी सुनने को मिलती होगी?
बिल्कुल सही बात है। लोग देखिए यहाँ के पब्लिक या जहाँ भी, यहाँ नहीं पूरे प्रदेश का पब्लिक समझिए कि जो भी त्रुटि होता है पंचायत के अंदर में वो आरोप प्रत्यारोप मुखिया के ऊपर ही लगाया जाता है, जबकि परोक्ष रूप से मुखिया दोषी नहीं है।
चाहे वो जनरल योजना की बात हो, चाहे वो आवास से संबंधित बात हो, चाहे वो पेंशन से संबंधित बात हो। अब आवास का ही बात आप ले लीजिए तो जो बहुत ज़रूरतमंद लोग हैं उसको नहीं प्रतीक्षा सूची में नाम रह के कुछ वैसे लोगों का नाम है प्रतीक्षा सूची में कि जिनको अभी अति आवश्यक नहीं है या फिर आवश्यक ही नहीं है।
जी हाँ।
तो ये सब जो भी त्रुटि है वो सरकारी कर्मचारी के माध्यम से किया जा रहा है और वो दोषारोपण मुखिया के ऊपर लगाया जाता है, जिसमें जबकि मुखिया इसमें कहीं दोषी नहीं है।
जी हाँ, जब हमारी टीम आपके इस सूर्यकाना बेल्डीहा की एक तरह से कहिए तो परिभ्रमण कर रही थी तो बहुत जगह ऐसी शिकायतें सुनने को मिली। तो हम लोगों ने जब आपस में बातचीत किया तो उन्होंने कहा कि हो सकता है, हम बोले आ, हमारी टीम ने कहा कि मुखिया व्यक्तिगत रूप से किसी का नहीं होता है, वो एक प्रतिनिधि हैं और वो सभी के लिए एक समान रूप से काम करते हैं। तो इसमें आप डायरेक्ट मुखिया के ऊपर जो है वो इस तरह का ब्लेम लगाना आपके लिए भी उचित नहीं है। बहुत सी सरकारी चीज़ें ऐसी होती हैं, सरकारी कार्य ऐसी होती है जहाँ की आ, इसमें जो है त्रुटियां आ जाती हैं। तो ये बात तो आ रही है और खुशी इस बात की हुई आ, मुखिया जी कि जो आपका शौचालय का यहाँ का सूर्यकाना बेल्डीहा का जो है वो एक बहुत बुलंद ऊंचाइयों को छूता हुआ दिखा था और इसकी जो है चर्चा जिला के अंतर्गत भी आई थी जब ओ डी एफ में आपका सूर्यकाना बेल्डीहा जो है वो नंबर वन पे आया था पूरे बांका डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत, और अगर पूरे bihar की बात की जाए तो ये चौदहवां स्थान था।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सही बात है।
तो काज की शैली तो यहाँ से दिखी जाती है आपके लिए, लेकिन आजकल सबसे बड़ी चीज़ है लोगों के बीच जाकर उनको अंडरस्टैंडिंग देना। तो यहाँ पर आप कहीं मिस तो नहीं कर रहे हैं?
देखिए, इसमें हो सकता है, लेकिन जहाँ तक बात है काम करने का जो तौर तरीका है उसमें हम कहीं कमी नहीं रखे हैं और नहीं रखा जाता है। हर संभव हर वक्त यही प्रयास रहता है कि कितना ज़्यादा से ज़्यादा सरकारी लाभ पब्लिक तक पहुंचावे।
बहुत बहुत धन्यवाद। आपने सुना अभी संतोष कुमार सिंह जी को, निवर्तमान भूतपूर्व मुखिया और निवर्तमान मुखिया इनकी मिसेज मीनू सिंह जो ढोलक छाप के साथ क्रमांक संख्या दो पर आ रही हैं। मैं फिर से दोहरा दूं, जल नल योजना की स्थिति हर पंचायत में जहां पी एच डी ने कर रखी है वहां शिकायतें हैं, लेकिन ये दोषारोपण डायरेक्ट मुखिया के ऊपर थोपना ये सरासर गलत है। सड़क गली नली में इनका काम और कार्य पूर्णता की ओर है। थोड़ी बहुत जो काम रही है वो कोविड नाइन्टीन की वजह से जो ये अठारह महीने बीच का ये हुआ था, गड़बड़ हुई थी, जब पूरा देश पूरा देश ही नहीं वरन पूरा विश्व जो है इससे दिग्भ्रमित हुआ था, तो इस वजह से ये थोड़े से पिछड़े हैं।
हम्म।
कोई दिक्कत नहीं है, आने वाला समय वो कार्य शैली जो इनकी है ये उसको भी पूरा कर लेंगे। मनरेगा के तहत जो ये जो सूर्यकाना बेलडीहा है, ये एक कृषि प्रधान पंचायत है, इन्होंने बहुत बड़ी काम की है। चार चेक डैम बनवाया है, जहां पानी, जहां सिंचाई किसानों को नहीं मिल पा रही थी, आज वहां के किसान गदगद हैं और अच्छी उपज पा रहे हैं। तीसरी चीज, आवास योजना तकरीबन पंद्रह सौ के आसपास इन्होंने दिलवा रखी है। आने वाला समय स्वाभाविक है, हर साल बढ़ोतरी होती ही है, तो फिर इन्होंने कहा कि मैं अगर आ, आने वाले समय में फिर से अगर ये कमान मुझे हमारी जनता देती है तो मैं आगे उनके लिए फिर प्रयासरत रहूंगा। तीसरी चीज, पेंशन, जहां की वृद्धा, विधवा और विकलांग है, इसमें भी इनकी पकड़ काफी मजबूत है। सरकारी मापदंड को जिन जिन व्यक्तियों ने पूरा किया है इनके पंचायत के अंदर, उन सभी लाभुकों को इन्होंने पेंशन की व्यवस्था हंड्रेड परसेंट करवा दी है। और जल जीवन हरियाली के तहत वृक्षारोपण का कार्य भी इन्होंने पांच यूनिट तक किया है। एक बहुत छोटा सा प्रश्न है लेकिन बहुत महत्वपूर्ण है, स्वास्थ्य और शिक्षा बहुत बड़ी चीज होती है ये। आ, किसी भी पंचायत के मापदंड को अगर नापा जाए तो यहाँ से इसकी शुरुआत होती है। तो शिक्षा और स्वास्थ्य के लिए दो शब्द आप।
शिक्षा में तो मेरे पंचायत में जितने भी गांव हैं, हर गांव में विद्यालय बन चुका है, हर जगह शिक्षक भी हैं और सुचारू रूप से वो लोग पठन पाठन का काम चला कर रहे हैं। और हमारे यहाँ जो भी शिक्षक हैं यो वो योग्य शिक्षक हैं, उसमें किसी प्रकार का कोई त्रुटि मेरे समझ से नहीं है।
नहीं, और स्वास्थ्य के विषय में क्या कहें?
स्वास्थ्य उपकेंद्र यहाँ पर है, लेकिन सरकारी बिल्डिंग नहीं रहने के कारण या स्वास्थ्य उपकेंद्र का अपना बिल्डिंग नहीं रहने के कारण पंचायत भवन से संचालन किया जा रहा है। और आगे बिल्डिंग बनाने की प्रक्रिया जो है, ज़मीन उपलब्ध करा दिया गया है, विभाग को इसका पेपर पहुंचा दिया गया है।
पहुंचा दिया गया।
आगे जब तक उसका बिल्डिंग अपना स्वास्थ्य उपकेंद्र का नहीं बन जाता है तब तक अभी काम पंचायत भवन से लिया जा रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद। आपने सुना अभी प्रखंड बेलहर के अंतर्गत पंचायत सूर्यकाना बेलडीहा के निवर्तमान मुखिया मीनू सिंह के निवेदक संतोष कुमार सिंह जी को, जिन्होंने बड़े ही सुचारू ढंग से अपने इस पंचायत के विकास को अग्रणी पायदान पर रखने की कोशिश की है और जो कुछ बचा हुआ है आने वाले समय में ये उस पर पूर्ण रूपेण दृढ़ संकल्पित हैं कि अगर मैं फिर से अगले पांच वर्ष को संभालता हूं तो जो भी कमियां रह गई है चाहे विभागीय वश या सरकारी उपेक्षाओं के बदौलत, मैं उसे पूरा करूंगा। मैं अंत में फिर से एक बार दोहरा दूं, ग्राम पंचायत सूर्यकाना बेल्डीहा से मुखिया पद की लोकप्रिय, ईमानदार, सुयोग्य, शिक्षित, कर्मठ एवं संघर्षशील महिला उम्मीदवार मीनू सिंह, जिन्हें इस बार चुनाव चिन्ह ढोलक छाप मिला है, क्रमांक संख्या दो है, इन्हें भारी मतों से विजयी बनाएं। और इसी वक्तव्य के साथ मैं अपने शब्द को यहीं विराम देता हूं। जय हिंद, जय भारत, जय bihar.
ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें Pradesh Samachar Newtwork और लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।